तो वांगलिन ने यह साबित कर दिया कि उसके जैसा मैन कैरेक्टर इस donghua हिस्ट्री में कोई नहीं है, चाहे पावर के मामले में या हैंडसमनेस के मामले में। जी हाँ, वांगलिन हैंडसम है, बेस्ट रिवेंज इन हिस्ट्री। अगर आपने एपिसोड देखा होगा तो आपको बताने की जरूरत नहीं है। जब वांगलिन हरामी फूजी से रिवेंज ले रहा था, उसे देखकर जो सेटिस्फेक्शन मिल रही थी उसके बारे में तो पूछो ही मत, मजा आ गया। तो अभी उसने अपना रिवेंज पूरी तरह नहीं किया है, अभी कुछ बाकी है, इसलिए मैं आज आगे के एपिसोड के बारे में कुछ हिंट दूंगी। टांग फूजी के साथ क्या करेगा। तो लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि हरामी फूजी अपने पूरे क्लेन के लोगों को सेक्रीफाइस कर देता है एक अटैक तैयार करने के लिए, जिससे वो वांगलिन को मार सके। वो अटैक तो तैयार कर लेता है, पर बेचारे की किस्मत ही खराब होती है। वो अटैक वांगलिन का कुछ नहीं बिगाड़ पाते। सिर्फ वांगलिन के एक ही अटैक से टांग फूजी जमीन पर आकर गिरता है। बेचारा फूजी गलत आदमी से पंगा ले लिया। वांगलिन के सिर्फ दो तीन ही अटैक में टांग फूजी खून की उल्टियां करने लगता है। उसके बाद वांगलिन जैसे ही उसे मारने जाता है, तभी आवाज आती है, वांगलिन रुक जाओ, तुम ऐसा नहीं कर सकते। ये पूजी होता है, टांग फूजी का दोस्त, जिसका लेवल सोल फॉर्मेशन लेवल पर होता है। ये दूसरे सेक्ट से बिलोंग करता था, पर इसे चूल मच रही होती है। इसे घमंड होता है कि मैं नेसेट सोल लेवल से ऊपर हूं तो वांगलिन को तो रोक ही सकता हूं। पर इस बंदे की भी किस्मत खराब होती है। वांगलिन बोलता है, ये मेरा और हरामी फूजी का मैटर है, अगर हमारे बीच जो भी आएगा मारा जाएगा। ये बोलते ही वांगलिन अपने एंशिएंट ट्रोल को समन करता है। जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा होगा, उस ट्रोल को देखकर बंदे की फट जाती है। वो अपने आसपास सील्ड बना लेता है खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए, पर एंशिएंट पावर एक अलग ही लेवल पे होती है। वो ट्रोल इतना पावरफुल होता है कि उस प्यूजी के आसपास की सील टूट जाती है और उसका एक हाथ भी कट जाता है। अब पूजी के पास कुछ बचा नहीं था, तो वो टांग फूजी को छोड़कर भाग जाता है और टांगो फूजी जमीन पर पड़ा होता है। वांगलिन उसके पास जाता है और उसे पहले तो जमीन पर घसीटता है, उसके बाद उठा उठाकर इधर उधर फेंकता है। और लॉस्ट में आपने वांगलिन के पास जो सोल की फौज देखी होगी, उन सबको टांग फूजी पर छोड़ देता है और टांग फूजी वैसे ही स्ट्रगल करके मारा जाता है। सच बताऊं तो अगर आप नोवेल पढ़ोगे तो वहां पर और भी ब्रूटलिटी दिखाई गई है। वहां पर वांगलिन एक परसेंट भी मर्सी नहीं दिखाता, छोटे से लेकर बड़े तक को मार देता है। अभी तो ये स्टार्टिंग है, अभी बहुत कुछ बचा है। बहुत खतरनाक एमसी है गाइज, इसने अभी ही कितने को सरपास कर दिया। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.